वैसे आपकी शक्ल देख के भी लगता है कि आप भी एक नेटवर्क चला सकते हैं। पता है कौन सा?
कौन सा?
Cartoon network.
डैम, अल्लाह ऐसा टैलेंट किसी को ना दे।
टैलेंट की बात ना करो, हमारे में तो इतना टैलेंट आ गया कि हम ऑनलाइन भी भीख मांगते हैं। मेरे अब्बा जी कहते हैं जेड़े पिंड नहीं जाना उदा राह भी नहीं पूछना।
मतलब?
मतलब ये कि वी डोंट केयर.
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to Podcastic. दोस्तों, आज के इस महंगाई के दौर में सिर्फ दो तबकात ऐसे हैं जो कि सेट हैं, पहले अमीर व कबीर और दूसरे गरीब व फ़कीर। पाकिस्तान का बजट भी इन्हीं दो तबकात को मद्देनज़र रखकर बनाया जाता है और पीछे जो रह गई मिडिल क्लास, वो मिडिल चाइल्ड की तरह इग्नोर होते रहते हैं। तो आज हमारे स्टूडियो में इनमें से एक तबका मौजूद है। जी हाँ, आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है एक भिखारन जो कि अपना एक नेटवर्क चलाती है। तो आइए इनसे अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप?
सदके जाऊं, इतना मनहूस इंट्रो करवाया कि दिल ही साड़ के रख दिया।
यार, आप पेशे से एक भिखारन हैं और अपना नेटवर्क चलाती हैं, क्या गलत बोला है मैंने?
वैसे आपकी शक्ल देख के भी लगता है कि आप भी एक नेटवर्क चला सकते हैं। पता है कौन सा?
कौन सा?
Cartoon network.
देखिए, बिहेव योरसेल्फ, मैं मुरव्वत से बात कर रहा हूँ।
मुंह मेरी तरफ है, पता नहीं कौन सी मुरव्वत से बात कर रहे हैं आप। पाई पेंगे हो तुसी?
मतलब मैं शाइस्तगी से बात कर रहा हूँ, मैं आपका लिहाज कर रहा हूँ भाई।
मेरे लिहाफ की फिक्र ना करो आप, बिस्तर रजाइयाँ अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ है मेरे पास। खाती पीती कोठी से हूँ मैं।
कोठी से आप लोग तो झुग्गियों में नहीं रहते।
झुग्गियाँ तो वैसे ही गेट टुगेदर के लिए होती हैं, मीटिंग शीटिंग करनी होती है कभी कभार, कोई पैसे शैसे गिनने होते हैं। जहाँ पे हमारा वर्क प्लेस होता है ना, वहीं पर हम झुग्गियाँ बना लेते हैं। वैसे तो हमारा घर जो है ना डीएचए वाली साइड पर है।
What seriously? और, और अच्छा, अभी आपने बोला कि वर्क प्लेस, वर्क प्लेस तो होती है जहाँ पे वर्क किया जाता है, कोई काम किया जाता है, लेकिन आप कौन सा काम करती हैं? आप तो भीख मांगती हैं ना।
हाँ, पतोकी के शहजाद शेख, तुम्हें लगता है भीख मांगना कोई मेहनत का काम नहीं है? धूप पसीना सर्दी गर्मी, भीख मांगना कोई सौखा काम नहीं है।
लेकिन मैं इसको कोई भीख मांगने को कोई काम नहीं समझता ना। देखिए, काम तो वो होता है ना जिसमें आप सोसाइटी को कोई वैल्यू प्रोवाइड करते हैं, कोई सर्विस दे रहे हैं, उसके अगेंस्ट आपको पैसे मिलते हैं। आपको तो मुफ्त के पैसे मिल रहे हैं, आप तो इकोनॉमी में कोई किरदार ही अदा नहीं कर रही हैं।
मेरा एक पुलिस वाला वाकिफ है, दिल तो कर उसको बुला करना तुम्हारे किरदार पर जूतियां पड़वाऊं। बंदा पूछे जो पैसे हम इकट्ठे करते हैं वो हम इसी मुल्क पे लगाते हैं ना। ये गाड़ी है, ये मैंने अपने पैसों से खरीदी है, ठीक है। ये आईफोन है, अपने पैसों से खरीदा है। ये मैकबुक, ये मैकबुक देखिए, ये मैंने अपने पैसों से लिया सदर मार्केट से। और तुम लोग कैसे कह सकते हो कि इकॉनमी में हमारा कोई किरदार अदा नहीं हो रहा? किरदार तुम लोगों का अपना खराब है और बातें हम बेचारों फ़कीरों को।
यार आप तो बहुत अमीर हैं, अ, मतलब, लेकिन आपकी कोई एज इतनी तो है नहीं। आपकी वैसे एज की बच्चियां तो स्कूल जाती हैं।
गई थी मैं स्कूल, स्कूल के बच्चे इतने शोधे होते हैं, एक रुपया भी नहीं था दिया ने, ऊपर से मुझे धक्के मार के बाहर निकाल दिया था ने।
नहीं, मेरा मतलब है कि अ, स्कूल पढ़ने के लिए।
मैंने ये स्कूल वूल की चीज़ों में अपना टाइम वेस्ट नहीं किया। की फ़ायदा? मेरे अब्बा जी कहते हैं ये जो तालीमी निज़ाम है ना, ये सिर्फ हमें जॉब के लिए तैयार करते हैं, पढ़ो लिखो और मुलाजमत करो। ये भी कोई ज़िंदगी है? अल्लाह माफ़ी।
<laughs> कमाल है यार। अच्छा बाय द वे आप किस जगह पर मांगती हैं?
हम ना अल्हम्दुलिल्लाह सिग्नल्स वाले हैं, सारे शहर के सिग्नल्स ना हमारी बरादरी के पास है।
बरादरी मतलब आप लोगों की बरादरी शरादरी भी होती है?
हाँ तो और क्या, गलियों में मांगने वाली बरादरी, मॉल्स में मांगने वाली बरादरी, रोड्स पर मांगने वाली बरादरी, मस्जिद चर्च में मांगने वाली बरादरी और मंदिर के बाहर मांगने वाली बरादरी, और तो और गड़वी बजा कर मांगने वाली बरादरी।
गड़वी बजा के, वो जो गाना गा के बजाते मांगते हैं।
हाँ, कुछ अर्सा पहले मैं भी अपनी फुप्पी की बेटियों के साथ ना गड़वी बजा कर मांगा करती थी।
ओह! तो आपको गाना आता है?
मैं आपको सुनाती हूँ, रुको जरा, सब्र करो।
Wow! I I would love to listen.
मैं Baby, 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 oh, like baby, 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 oh, I thought you always be mine, mine. I for you, I would have done whenever. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, like baby, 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 oh, I've been I don't gotta be play. Uh, we're just a friend, what are you saying? And there's another we look war in my eye. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, like baby.
Okay बस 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 करें प्लीज़, प्लीज़, प्लीज़। बस करें लोगों लोगों को लगेगा बिल्लियाँ रो रही हैं यार प्लीज़ नहीं करें, रख दें इसको।
मुझे पता है आप मेरे ना टैलेंट से जल रही हो, है ना?
यार प्लीज़ यार इसको बंद बंद कर दें यार प्लीज़ यार मेरे सर में दर्द शुरू हो गया।
बाय। अच्छा आ, मेरी बात सुनो, मुझे लगता है आपको ये पसंद नहीं है। मैंने वो याद किया हुआ, क्या नाम था, calm down baby, calm down, calm down, यो गर गोर गर आगे गाना काम डाउन।
यार प्लीज़ अच्छा चलें ठीक है बस करें यार मुझे पता लग गया आप में बहुत टैलेंट है यार इसको प्लीज़ रख दें नीचे खुदा का वास्ता यार।
इधर ही जाइए, मैंने लेके जानी है वापस।
ओके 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 डैम अल्लाह ऐसा टैलेंट किसी को ना दे।
टैलेंट की बात ना करो, हमारे में तो इतना टैलेंट आ गया कि हम ऑनलाइन भी भीख मांगते हैं।
ऑनलाइन कहाँ कैसे?
वो टिकटॉक लाइव है,
ओह आई सी वो टिकटॉक वाले भिखारी लाइव आकर जो कहते हैं सानू दियो सानू दियो। <laughs> डैम दोस्तों मुझे आज पता चला by the way very honest के ये डिजिटल भिखारी भी होते हैं टिकटॉक लाइव वाले ये भी एक बरादरी है इनकी।
लगता तुसी भी आंदे हो।
अच्छा बाय द वे बरादरी से एक और सवाल मेरे ज़हन में आता है कि आप लोग जो रिश्ता करते हैं आपस में तो बरादरी के बाहर भी कर लेते हैं सिर्फ अपनी बरादरी में करते हो?
एक दफ़ा आया था मेरे जे ना किसी लड़के का रिश्ता, वो गलियों में जो है ना मांगता था, मेरे अब्बा ने इनकार कर दिया।
अच्छा। अच्छा।
और जो मेरी फुप्पी है ना उसने भी बोला था या बरादरी में करना है या जो माल में भीख मांगते हैं ना उससे करना है।
ओह वेरी नाइस। अच्छा आप आप सिग्नल्स पे मांगती हैं ना तो कैसा जा रहा है धंधा आजकल आपका?
जी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा जा रहा है। लेकिन मैं ना लोगों से एक बात करना चाहती हूँ कि आप ना ट्रैफिक रूल्स की पाबंदी किया करो। जब सिग्नल रेड हो जाता है ना तो भागने की कोशिश ना किया करो, वहाँ पे खड़े हो जाया करो।
आ, सही बात है दोस्तों देखें आपके ट्रैफिक रूल्स की पाबंदी करने से किसी का रिस्क जुड़ा हुआ है सही कह रहा हूँ ना मैं।
अब जी बिल्कुल, पिछले दिनों में जो हमारा मेन चौक है ना, इसके जो सिग्नल थे ना वो ख़राब हो गए थे।
ओह!
गाड़ियों वाले रुकने का नाम ही नहीं थे ले रहे, कोई आ रहा है तो कोई जा रहा है। हमने महकमे से भी इस बात की कंप्लेन की थी कि वो ठीक कर दें, लेकिन उन्होंने हमारी बात सुनी नहीं। फिर हमारी सारी बरादरी ने पैसे इकट्ठे किए और अपने पल्ले से हम लोगों ने सिग्नल ठीक करवाया। अगर गवर्नमेंट के ऊपर रहते ना तो लाखों रुपए का नुकसान होता।
Oh! That that's very progressive by the way. इस दोस्तों इसे कहते हैं प्रोएक्टिव अप्रोच। अच्छा एक बात बताएँ कि आप भीख माँगने के लिए कोई तकनीक वगैरह भी यूज़ करती हैं?
हम्म, बहुत तेज हो रहे हैं, बहुत तेज हो रहे हैं। चलो तुम भी क्या याद करोगे, बता ही देती हूँ। हमने ना ग्रुप्स बना के रखे हुए हैं। पहला तो सीधा सीधा अल्लाह का नाम लेके हम लोग मांगते हैं। अब जो लोग मजहबी होते हैं ना वो तो आराम से पैसे दे देते हैं। अब उनमें से कुछ कंजूस मक्खी चूस होते हैं जो एक रुपया भी नहीं देते।
हम्म।
और उन लोगों के लिए ना हमारा सेकंड ग्रुप एक्टिव होता है। उनमें हम क्या करते हैं, शीशे साफ करते हैं। जैसे ही गाड़ी खड़ी होती है, पानी डाला, शीशा साफ करना शुरू कर दिया।
यार this is something I really hate. साफ शीशा ऑलरेडी हो तो उसको ही साफ करी जाते हैं और मज़ीद उसको गंदा कर देते हैं।
और एक और ग्रुप होता है जो फूल लेके ना घूम रहा होता है और जैसे ही कोई कपल देखे उनके ऊपर अटैक कर देता है। अल्लाह आपकी जोड़ी सलामत रखे, अल्लाह आपको काका दे, माशाल्लाह से बहुत प्यारे लग रहे हो आप लोग, माशाल्लाह।
और सम टाइम ऐसा होता है कि कोई अपने दोस्त के साथ होता है या बहन-भाई जा रहे होते हैं और उनको आप ऑकवर्ड कर देते हैं।
That's none of my business.
ओह! आप तो कभी स्कूल नहीं गई और इतनी अच्छी इंग्लिश कैसे बोल लेती हैं?
मैंने स्पेशल सीखी है। अब्बा कहते हैं जो पाकिस्तान के लोग हैं ना वो अंग्रेज़ी से ना ज़्यादा इम्प्रेस होते हैं।
ओह!
तो फिर मैंने ना कुछ लफ्ज़ सीख लिए, जैसे कि ये एक्सक्यूज़ मी, आप मेरी थोड़ी सी हेल्प कर सकते हैं, I shall be very thankful.
ओह! मतलब लोगों को लगता है कि ये शायद ये किसी अच्छे घराने से है लेकिन कोई मजबूरी ऐसी आ गई जिसकी वजह से भीख माँगनी पड़ रही है।
तो और क्या, मेरा एक चाचा था नाड़े बेचता था, फुल फुल अंग्रेजी बोलता था, अंग्रेज़ों वाली अंग्रेजी बोलता था वो।
मतलब इंग्लिश एक्सेंट था उनका।
हाँ, लोग उसकी वीडियो बनाते थे, खुश होते थे और उसको पैसे दे देते।
<laughs> डैम बाय the way वैसे एक मानना पड़ेगा जो इंग्लिश बोलना भी एक स्किल है और ज़रूरी नहीं है कोई बहुत पढ़ा लिखा है तो वो इंग्लिश बोल सकता है, कोई भी इसको सीख सकता है। अगर आप इंग्लिश आपको आती है, आप इसके साथ थोड़े से और यूज़फुल स्किल सीखें, राइट? आप बहुत अच्छा रोज़गार कमा सकती हैं कहीं भी मुलाज़मत करके।
वाह, बाइज्जत मुलाजमत और बाइज्जत। मेरा एक मसेर था, उसने हमारी बरादरी छोड़ दी और कहता है कि पढ़ूंगा लिखूंगा जॉब करूंगा। कर ली फिर उसने अपनी मनमानी। रोज नौ बजे से लेके पाँच बजे तक जलील होता है, अपने बॉस की गालियां सुनता है और सिर्फ तनख्वाह कितनी है, बीस हजार रुपये। इतने में तो हम डेली का कमा लेते हैं।
Oh! That's that's very tragic by the way लेकिन देखिए ना रिज़्क़ हलाल में बरकत होती है।
लो सुनो फिर, हमारी एक हमसाई थी, कहती है मेहनत करके कमाऊंगी, रिज़्क हलाल खाऊंगी, क्या कर निकल गई। अब जहाँ पर वो काम करती है ना, बाजियां तुन के काम करवाती हैं उसको, और छुट्टी करे तो बेचारी के पैसे भी काट लेती हैं। पचास पचास रुपए के लिए लड़ रही होती है। और हम यहीं पर जाते हैं, हाथ फैलाते हैं और बोला अल्लाह के नाम पर दे दो, सौ पचास ऐसे ही मिल जाते हैं।
ओह!
इसलिए हमारे अब्बा कहते हैं कि हमारे मत्थे में इट वजी है जो हम काम करके खाएं।
अच्छा, बाय the way आपके अब्बा क्या काम करते हैं? काफ़ी तजर्बा लगता है इनका।
करना क्या नहीं, माशाल्लाह से एक्सपीरियंस्ड सीनियर फ़कीर है, व्हील चेयर पे बैठ के पैसे कमाते हैं।
मतलब उनकी टांगें ख़राब हैं।
ओ ना ना, अल्लाह माफ़ करे भाई, क्यों जी गल्लां कर रहे हैं। एक्चुअल में ना हमारे जो अब्बा का रैंक है ना वो अब असल में हाई हो गया है, तो वो ना बैठ कर भीख मांगते हैं। हमने तो उनके लिए एक इंटर्नी रखा हुआ है, वो उनको पूरा दिन व्हील चेयर पर धकेलता रहता है।
इंटर्नी यानी कि आपके जो वालिद साहब हैं वो कोई ट्रेनिंग श्रेनिंग भी देते हैं?
कोई आम ट्रेनर नहीं है मेरे अब्बा, माशाल्लाह से पढ़े लिखे हैं, पाँच साल पाँच साल इंश्योरेंस कंपनी में काम किया ने, वहाँ से अब्बा सीख के हैं कि किसी के पीछे कैसे पड़ते हैं और उनसे कैसे पैसे निकलवाते हैं। इस तरह का काम मेरे अब्बा से बेहतर कोई भी नहीं जानता।
ओह <laughs> वेरी नाइस। अच्छा एक बात बताएं कि आपकी कमाई का कोई सीज़न भी होता है कि बस ऐसे रेगुलर चलता रहता है?
हमारा काम ही ऐसा कि अल्हम्दुलिल्लाह सारा साल कोई ना कोई सीज़न आया ही रहता है। रमज़ान का सीज़न, छोटी ईद का सीज़न, बड़ी ईद का सीज़न, रबीउल अव्वल, शबरात, शादियाँ, फौतगियाँ और बाज़ार में मंदे का सीज़न।
व्हाट? मतलब जब बाजार में मंदा चल रहा होता है तो आपका सीज़न चल रहा होता है?
तो और क्या, लोग ये सोच के ज़्यादा भीख दे देते हैं कि अल्लाह बदले में ना ज़्यादा गाहक भेजेंगे।
ओ, तो क्या फिर गाहक आते हैं?
मेरे अब्बा जी कहते हैं जेड़े पिंड नहीं जाना उदा राह भी नहीं पूछना।
मतलब?
मतलब ये कि we don't care, हम आफ्टर सेल सर्विस नहीं देते।
ओह आई सी, मतलब मैं समझ गया हूँ कि जहाँ पर प्रॉब्लम या मसले आते हैं वहाँ पर आपकी कमाई शुरू हो जाती है।
बिल्कुल सही पहुंचे हो। मज़े की बात बताऊं, एग्जाम्स वाले दिन भी हमें बड़े भीख मिलती है। एग्जाम वाले दिन आप कॉलेज और यूनिवर्सिटी के बाहर खड़े हो जाना, जो आपको फिर भीख मिलनी है।
ओह
ठीक है, मैं तो कहती हूँ हर महीने एग्जाम होने चाहिए।
ओह <laughs> That's that's very funny. अच्छा बाय the way चलें प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं, काफ़ी लंबा चला गया। आखिरी सवाल आपसे मैं पूछना चाहता हूँ और वो ये है कि मैं भी पिछले दिनों न्यूज़ देख रहा था कि पुलिस जो है ना वो आप लोगों को जो मांगने वालों को पकड़ पकड़ के जेल में डाल रही है, तो इसका क्या आप इसको कैसे देखती हैं?
और कुछ नहीं, बस ये कभी कभी गवर्नमेंट का अफसर चेंज हो जाता है तो नया जो अफसर होता है ना वो वक्ती तौर पर थोड़ा हमें प्रॉब्लम होती है, लेकिन जब नए अफसर के साथ हमारी सेटलमेंट हो जाती है ना फिर हमारा वापस से वही काम स्टार्ट हो जाता है।
ओह
तो not a big deal, not a big deal.
What seriously?
तो और क्या, हम भिखारियों को जेल में रख के उन्होंने करना ही क्या, उल्टा उनको हमें खाना देना पड़ेगा। हमारे पीछे आना ही किसने है। कई दफ़ा तो ऐसा होता है हमारी बरादरी में से कोई पकड़ा जाए ना तो हम आपस में बात कर रहे थे, अरे फलाना तो आज वेकेशन पे गया है।
ठीक। तो नाज़रीन ये थी आज हमारे साथ एक भिखारन जिन्होंने सोसाइटी की एक बीमारी को, बल्कि मैं तो कहूँगा एक नासूर को हमारे सामने खोल कर रखा है। दोस्तों गदागरी एक ऐसा पेशा है जिसको जितने पैसे आप देते जाओगे ये उतना ही फैलता चला जाता है।
मैं आपको किसी की मदद करने से मना नहीं कर रहा, ज़रूर कीजिए, लेकिन उन लोगों को जिनको वक्ती तौर पर माली मामलात में दुश्वारी का सामना है, ना कि उन लोगों को जिन्होंने भीख मांगने को पेशा बना लिया है। आप किसी भिखारी को एक लाख रुपया भी देंगे ना, वो उसे किसी महफूज जगह पर छुपाकर दोबारा सड़क पर भीख मांगने के लिए आ जाएगा। जबकि दूसरी तरफ हो सकता है कि किसी मेहनत कश के साथ की गई आपकी माली मुआवनत उसको उसके पैरों पर खड़ा कर दे। आप भिखारियों को पैसा देकर उनकी हौसला अफजाई करते हैं, जिससे मेहनत करके कमाने वालों की हौसला शिकनी होती है। बस एक छोटे से मैसेज के साथ अपने होस्ट Umar Saleem को दीजिए इजाज़त। मिलते हैं शायद अगले पॉडकास्ट में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।
एक्सक्यूज़ मी, तुमने मुझे यहाँ पे इंसल्ट करने के लिए बुलाया था, हैं? हम कोई छोटे ज़ात के भिखारी नहीं हैं जो पाँच दस रुपए लें। जाकर सीधा सौ पचास रुपया मांगते हैं, अगर नहीं देते तो लानत भेजकर अगली कार पर चले जाते हैं।
अभी आप कहाँ जा रही हैं?
लानत भेजकर अगले पॉडकास्ट। सो गाइस, इस मांगने वाले का एक यूट्यूब चैनल भी है मून व्लॉग्स, आप लोगों ने इसको ज़रूर सब्सक्राइब करना है। Thank you so much.
I think आपसे सब्सक्राइबर्स की भीख मांग रही है।
Umar भाई।